तो ऐसे लेक रैंडम डे पे हमने IKEA जाने का सोचा IKEA का वीडियो स्टार्ट करने से पहले देख तुले IKEA का फुल फर्म क्या है IKEA stands for Ingvar Kamprad, जो IKEA के founder है E stands for Imtarid, जहाँ पे वो बड़े हुए और A stands for Agunarid, यह उनके विलेज का नाम है यह एक स्विडिश बिजनेसमेल थे, इसलिए आपको IKEA में बहुत से स्विडिश आइटम्स भी दिखाई देंगे IKEA नवी मुंबई के शोरूम में आने के लिए सबसे नस्दीक उकूरबे रेलवे स्टेशन है और हाँ अगर आप चलके आ रहे हो तो आपको इतना घुमना नहीं पड़ेगा आप सीधा दूसरे गेट से अंदर आ सकते हो हलो फ्रेंज, वेल्कम तो मैं चैनल, आज हम आए हैं IKEA के नवी मुंबई तुर्बे शोरूम में और फ्रैंकली मैं भी यहाँ पर फर्स टाइम आई हूँ, तो लेट्स एक्स्प्लोर यहाँ पर क्या क्या हमें देखने मिलेगा, तो चलिए जैसे ही हमने एंटर किया, वहाँ पर सामने तीन चैज यह डिस्पले पर रखे थे कररंटली हम P1 में है, अभी यह एसकेलेटर्स पकड़के हम लेवल 1 में जाएंगे जैसे ही हम लेवल 1 में गए, वही पर सामने एक लिविंग रूम का सेटप रखा था यह क्लेम कर रहे हैं कि अगर आप यह कंपलीट सेटप लेते हो, तो यह आपको 50,000 के अंदर पड़ेगा हर एक फरनिचर पे प्राइस टैग लिखा हुआ है, अगर आपको कोई पर्टिकिलर आइटम पसंद आता है, तो आप सिर्फ वही आइटम भी खरीच सकते हो जैसे कि अगर आपको सोफा पसंद आया, तो आप यह सोफा 20,990 में खरीच सकते हो अच्छा है न, थोड़ा ट्रेंडी यह एक वॉल यूनिट देखा, इसकी प्राइस थी 5,790 लेकिन जो यह शेल्फ के अंदर चीजे रखी थी, जैसे वो लाम्प, वो बॉक्स उनकी प्राइस अलग है अभी मैं आपको आइकेया के प्रोड़क्स प्राइस रेंज के हिसाब से दिखा दे जाओंगी जैसे सिर्फ 99 रुपे में हमें इतनी सारी चीजे आईकेया में मिल सकती है यह थी 6 सर्विंग प्लेट सिर्फ 99 रुपीज उनली उनी प्लेट को यह मैचिंग करता यह 6 बोल्स का सेट और इसी के साथ यह मिक्स कटलरी कलर्स तो बहुत स्वीट थे मुझे पसंद आ गया फिर यहाँ पे यह बेबी कप्स थे सिर्फ 99 रुपीज फिर यहाँ पे राउंड ग्लास बोल्स थे जो आप डेकोरेटिंग परपस के लिए यूज कर सकते हैं उसी के बाजू में थे यह चोटे आर्टिफिशल फ्लास का सेट और उसी के ऊपर रखे थे यह कैंडल्स इच कैंडल फॉर 99 रुपीज ऐसे हमें कई सारे आइटम्स मिलें सिर्फ 99 रुपीज में लेकिन में सारे नहीं बता सकती नहीं तो वीडियो काफी बड़ा हो जाएगा जैसे कि यह लिंट रॉलर्स प्लास्टिक कंटेनर्स अभी हम देखेंगे 500 रुपीज में आइकिया में हमें क्या-क्या मिलता है यहां हमें यह कंटेनर्स दिखे यह तीन कंटेनर्स सिर्फ 149 रुपीज में मिल जाएगे पहले जो कंटेनर्स हमने देखे वो विदाउट लिड थे और यह कंटेनर्स लिड के साथ है फिर यह फ्लार वास थे काफी अट्रैक्टिव थे और काफी ट्रेंडी भी लगे मुझे सिर्फ 199 रुपीज में फिर आगे जाके हमें ये बॉक्सेज दिखे वो भी प्रॉपर कमपार्टमेंट्स के साथ ये एक मल्टी पॉपस बॉक्स था जिसका यूज आप काफी सारे चीज़े रखने के लिए कर सकते हैं जैसे जूल्री रखने के लिए या फिर कोई मेडिसेंज एनिथिंग फिर हमने आगे जाके 259 रुपीज में आटा चलने देखी प्यूर स्टेंले स्टील की थी और काफी कॉम्पाक्ट थी नाइस ना फिर यहां पर मेडियम साइज स्टेंले स्टील के बॉल्स थे फिर यह ओइल डिस्पेंसर्स और उसके बाजू में यह अवन ग्लोज फिर हमें दिखे यह ड्रॉइंग पेपर रोल्स सिर्फ 2.99 रुपीज में फिर यह कॉटन के स्टोरेज बॉक्स थे जिसमें आप कपड़े रख सकते हैं वो भी सिर्फ 2.99 रुपीज में यह बॉक्स थोड़े बड़े थे इसलिए इनकी प्राइस थी 5.99 रुपीज आईकेया में उन्होंने काफी अच्छा सेट अप करके रखा है घर की हर एक रूम उन्होंने इतनी अच्छे से सजाई हुई है जैसे कि लिविंग रूम, बेड रूम, किचन हम ऐसे करके एक एक रूम देखेंगे और उनके क्या-क्या प्राइजिस है वो भी जानेंगे जिसकी प्राइस थी 4,490 रूपए फिर ये रॉकिंग चेर्स दिखे जो काफी ट्रेंडी थे उसमें से ये चेर की प्राइस थी 5,300 रूपए अभी चलते हैं किट सेक्षन की दरफ यहाँ पे एक सेक्षन था जहाँ पे सिंगल बेड्स थे बच्चों के बहुत ही प्यारे बेड्स थे सिर्फ ये बेड्स रेंजिंग फ्रम अराउंड 8,000 से 12,000 यहाँ पे बंक बेड्स की भी काफी वराइटी थी यहाँ पे ये एक बंक बेड्स दिखा जिसकी प्राइस थी 19,990 रूपए फिर यहाँ पे ये सॉफ्ट आई दिखा उसकी प्राइस थी 1290 रूपए मेरे हिसाब से थोड़ा महेंगा था पर क्यूट था फिर यहाँ पे चिल्रेंट्स कोट हैंगर्स थे आठ हैंगर्स सिफ 99 रुपीज में फिर यहाँ पे हमें ड्रॉवर स्टोरेज और्गनाइजर यूनिट्स देखने मिले चार हजार से लेके आठ हजार तक और इनमें जो ड्रॉवर्स थे उनके प्राइजेस अलग थे जैसे कि ये एक ड्रॉवर इसकी प्राइज थी 150 रुपीज यहाँ पे केट्स लैंब की इतनी सारी वराइटी थी आप देख सकते हैं बहुत कलरफुल लैंब्स थे जैसे कि ये लैंब 1,990 रुपीज ये लैंब था फोर 2,490 रुपीज वैसे थोड़े एक्सपेंसिव थे पर बहुत यूनीक थे ऐसे लैंब्स आपको शाहिद ही मार्केट में दिखाए दे फिर यहाँ पे हमें केट्स के कबर्स देखने मिले इसके अंदर ये मिरर दिखा इसकी प्राइस थी 350 रुपीज ओनली और कबर की प्राइस थी 12,990 रुपीज फिर एक कंप्लीट सेटप दिखा स्टडी रुम का जो आपको ये सारे आइटम्स मिला के आएगा 20,000 रुपीज में जैसे ये सिजर्स 99 रुपीज में ये वाल क्लॉक 599 रुपीज में ये फोटो फ्रेम 149 रुपीज में और ये वाल स्टोरेज उनिट 10,950 रुपीज में और हाँ मैं एक इंपोर्टन चीज बताना भूली गई आपको जिस किसी भी प्रोड़क्ट पे ऐसा रेड लेबल दिखेगा इसका मतलब ये है कि ये प्रोड़क्ट सिफ डिस्पले के लिए है जब ही आप इसका ओर्डर प्लेस करोगे कैश काउंटर पे तब ही आपको इसका पैक पीस दिया जाएगा ये एक और किड्स बेडरूम का सेट अप देखा जहाँ पे इस कबड की प्राइस थी 18,600 वैसे कबड की हाइट काफी अच्छी थी आप देख सकते हैं इसमें प्रोपर कबड़े हैंक करने का प्रोविजन था नीचे आयन क्लोस रखने की जगा और उसके नीचे तीन ड्रॉवर्स ऐसे ये प्रोपर कबड था फिर यहाँ पे हमने देखा मिनी बंग बेड फ़र 19,990 उसके साथ हमें यहाँ पे देखने मिला फ्रोरेज ओर्गनाइजर यूनिट विद येलो ड्रॉवर्स वाल माउंटेड फ्लाट शेल जहाँ पे हम बुक्स रख सकते हैं या फिर कोई भी शोपीस किट्स सिंगल बेड फिर किट्स टेडी टेबल और उसी के उपर बुक्स रखने के लिए वाल यूनिट फिर ये बहुत ही गर्ली सेटप था विद नाइस कॉंबिनेशन आफ पिंक और ग्रे आइकिया में आके आप कुछ खरीदो या ना खरीदो लेकिन यहाँ पर आके आपको घर सजाने के तरीके जरूर मिल जाएंगे जैसे यहाँ पर उन्होंने बेड और फरनिचर काफी अच्छे से मैच किया है और ये वाइट लाम्प स्पेशली इतना प्रीटी था इसकी प्राइस थी 1290 रुपे ये राउंड मिरर इसकी प्राइस थी 999 रुपेश फिर ये मिनी कबर्ड इसकी प्राइस थी 12,098 और ये पिंक कबर्ड इसकी प्राइस थी 16,997 ये आर्टिस्टिक फ्रेम फर 799 रुपेश ये एक्स्टेंडेबल बेट फर 17,99 रुपेश और ऐसे और भी प्रोड़क्ट्स थे यहाँ पे जिससे ये बेड्रूम काफी क्रियेटिव लग रहा था ऐसे करके हमें बच्चों के और भी कई सारे बेड्रूम के सेटप्स दिखे और उनके बेड्रूम से जाने के आईडियाज मिले फिर ये किड्स टेबल, सॉफ्ट टॉइज और ऐसे कई सारे किड्स के प्रोड़क्ट्स थे जो आप यहाँ आके बहतर समझेंगे और मैं मेरा आईकिया का वीडियो यही स्टॉप करती हूँ और आपको मिलूँगी अगले पार्ट में अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो इसे जरूर लाइक और शेयर कीजिए और मेरी चैनल को सबस्क्राइब कीजिए धन्यवाद